हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल यानी कि ABHISHEK ki KNOWLEDGE में। तो गाइस आज की वीडियो में बात करने वाले DU SOL और एनसी वेब की। गाइस दो चार अपडेट आई है, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। सबसे पहले बात करेंगे SOL की और उसके बाद जाएंगे एनसी वेब के टॉपिक पे, ठीक है गाइस। जो SOL से बात करने वाले हैं वो सबसे पहले बात करेंगे आपके एग्जामिनेशन मोड सिलेक्शन की। तो गाइस अब आपके पास ऑप्शन अवेलेबल करा दिया गया है, आपको किस मोड में एग्जाम देना है, ओबी या फिर फिजिकल मोड, इसके बारे में भी आगे बात करेंगे। और जिन बच्चों ने गाइस एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भर पाए, जैसा कि आप जानते हैं अर्जेंट नोटिस रिलीज़ हुआ था, 25 तारीख आपकी लास्ट डेट थी, जो नहीं भर पाए उन वो क्या करेंगे, और एनसी वेब पे जो अपडेट आई है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो ठीक है, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक जरूर बने रहेगा। और हमारे Telegram channel को फॉलो नहीं करा तो भाई उसे भी फॉलो कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे गाइस हमने कल ही एक नया पोल स्टार्ट भी करा, आप देख पा रहे हैं। गाइस आप लोग 12 दिसंबर से होने वाले एग्जाम के लिए कितने परसेंट रेडी हो, ठीक है, ये मैंने कल पूछा था आपसे और अभी यार इस पर ज़्यादा कोई वोट नहीं आया, लेकिन जितने भी आएगा इसमें ये नहीं कह रहा कि वोट ज़्यादा नहीं आया, लेकिन जो वोट आए हैं वो देखना होता है मेन किस पे आए। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ कुल मिला के 8 वोट आए और 8 वोट में से 7 वोट आए हैं, 0 से 20% लोग ही रेडी हैं, मतलब इतने ही परसेंट रेडी हैं बच्चे कि वो एग्जाम क्लियर कर पाएंगे। और यहाँ पे किसी एक ने 100% पे क्लिक करा था, ठीक है। तो गाइस इस पर यही कहूँगा जो भी अपडेट होती है मैं यहाँ पे आपको देता रहता हूँ Telegram channel पे सबसे पहले, तो आप उसे भी फॉलो कर लीजिए, ठीक है। फाइनल डेट शीट का मैंने आपको बता दिया था अपने Telegram channel पे, क्योंकि मैंने वीडियो टेंटेटिव इस पर पहले ही बना दी थी, ठीक है। जब आपकी टेंटेटिव डेट शीट आई थी तो मैंने इस पर वीडियो दोबारा नहीं बनाई क्योंकि गाइस बिजी शेड्यूल है, 4 दिन बाद अब जो वीडियो आ रही है वो भी 4 दिन बाद आई है, ठीक है। तो आप थोड़ा पेशेंस बनाए रखिए करिएगा। अब चलिए चलते हैं SOL की ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मोड ऑफ सिलेक्शन की, आपको कैसे सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो कंटिन्यू टू वेबसाइट पे क्लिक कर देंगे। अब सबसे पहले हम गाइस इस पर क्लिक करेंगे, आपको स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आएंगे आप, देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा है स्टूडेंट डैशबोर्ड, इस पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर आप अपने रोल नंबर और बार कोड के थ्रू लॉगिन कर लेंगे, ठीक है। और गाइस आप जैसे ही लॉगिन करेंगे यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा query for examination for third semester OB 2020 to 21, ठीक है। हम इस पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्लिक करेंगे, जैसे आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा अपना फिजिकल मोड और ऑनलाइन मोड में चुनने का, लेकिन उससे पहले आपके 2-3 पॉइंट है वो हम आपको समझा देते हैं। पहले पॉइंट में उन्होंने बताया गया था semester third phase of examination shall be conducted for those student who are in the CBCS mode. मतलब गाइस जो आपके थर्ड सेमेस्टर का एग्जामिनेशन है ये सिर्फ उनके लिए है जो CBCS mode से है, SOL के लिए, ठीक है, SOL students के। The student shall appear in the examination as per the span period for the specified course. तो गाइस यह भी आपके लिए नहीं है, थर्ड सेकेंड पॉइंट, ठीक है।
और तीसरे पॉइंट में उन्होंने बताया गया रेफर नोटिफिकेशन जो आपका अठारह तारीख को एग्जाम की गाइडलाइंस आई थी, जिस पर हमने फुल फ्लैश वीडियो बना दी थी, अगर आपने वो नहीं देखी तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा और अपनी गाइडलाइंस जो है एग्जाम की, वो भी एग्जाम की उससे अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है। नीचे की ओर चलेंगे, आप देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पे, और एक इंपॉर्टेंट चीज़ भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, फिजिकल मोड, ऑनलाइन मोड। ये मैंने आपको जब गाइडलाइन समझाई थी तब भी कई बार बोला था इसको वीडियो में, कई बार, ठीक है। अगर देखिए गाइस आपने ऑनलाइन मोड चुना, वो भी एग्जाम चुना, तो आप फिजिकल मोड से एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे, ठीक है। और भी ऑनलाइन मोड का मतलब यही है, आप अपने कहीं से भी एग्ज़ाम दे सकते हैं, चाहे आप कहीं पे भी हो, अपने घर पे हो, कहीं बाहर हो, अपने नानी के हो, बुआ के हो, कहीं पे भी हो, आप ऑनलाइन मोड से, इसका मतलब यही है कि आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, ठीक है। फिजिकल मोड का मतलब क्या है, आपका एडमिट कार्ड आएगा, एडमिट कार्ड तो घर दोनों का आएगा, लेकिन फिजिकल मोड में क्या होगा, आपका एडमिट कार्ड आएगा और आपका उस पर सेंटर लिखा होगा, आपको वहाँ जाके एग्ज़ाम देने होंगे और अपनी एक शीट भी लेके जानी होगी, ठीक है, क्योंकि शीट आपको वहाँ पे अवेलेबल नहीं चरा कराई जाएगी कोविड नाइन्टीन के कारण, ठीक है गाइस। तो अब जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हम आपको बता देता हूँ। देखिए गाइस, जो ऑनलाइन मोड चुनेंगे फिर वो फिजिकल मोड से अप्लाई नहीं कर पाएंगे दोबारा, अगर उनका मत बदल जाता है, ठीक है। लेकिन जो फिजिकल मोड से अप्लाई करेंगे, ठीक है, अगर उनका बाद में मन करता है तो वो चाहें तो फिर वो ओबी मोड से भी एग्जाम दे पाएंगे, उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ठीक है गाइस, आप फिजिकल मोड चुनते हो, ओबी मोड, ये आपकी आखिरी चॉइस है, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। नीचे की ओर आएंगे, एक अंडरटेकिंग आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपसे कुछ बताया गया, आप कोई भी अनफेयर थिंग का कोई भी यूज़ नहीं करेंगे एग्जाम के दौरान, ठीक है। अगर ऐसा होगा तो आपका एग्जाम कैंसिल कर दिया जाएगा। आप इस पर टिक का निशान लगा देंगे और गाइस जैसे आप टिक का निशान लगाएंगे आपको नीचे सेव का ऑप्शन भी मिलेगा, आपके इससे नीचे होगा आपका एस रोल नंबर, आपका नाम और एग्जाम रोल नंबर, और नीचे सेव का बटन होगा, आप इसको चूज़ करके सेव का बटन दबा देंगे, ठीक है गाइस। तो ये था आपको कैसे अपना मोड सेलेक्ट करना है एग्जाम के लिए। अब गाइस बात करते हैं आपकी एग्जामिनेशन फॉर्म की लास्ट डेट की, ठीक है। तो गाइस अब जैसा जानते हैं, एक अर्जेंट नोटिस एसओएल वालों ने रिलीज़ करा था आपका तेईस तारीख को, ठीक है। तो गाइस देखिए ये वो नोटिस है, note for extending last date for submission of examination forms for semester third student of UG courses. यहाँ पे क्या डेट बाईस दे रखी है, वैसे तेईस तारीख को नोटिस रिलीज कराया गया था आपका, ठीक है। और गाइडलाइंस का जैसा मैंने आपको बताया, ये नोटिस आया था आपका अठारह तारीख को, ठीक है। लेकिन गाइस अभी बात कर रहे हैं हम लास्ट डेट की। तो देखिए गाइस लास्ट डेट ओवर हो गई और आज मेरे पास कई बच्चों के कमेंट भी आए हैं मेरे को YouTube पे, और सबका गाइस जो डाउट है वो यही है कि भैया लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी गई है और हमने फॉर्म वो सॉरी लास्ट डेट खत्म हो चुकी है और हमने फॉर्म नहीं भरा, क्योंकि आप जैसे जानते हैं पच्चीस तारीख इसकी लास्ट डेट थी। खैर अगर अगर मैं आपको एक और चीज़ बताऊँ इससे जुड़ी, तो गाइस जो एस ओ एल ने बच्चों को मैसेज करा उस पर जो लास्ट डेट दे रखी है वो तीस नवंबर है, लेकिन उन्होंने तो गाइस ऑफिशियल वेबसाइट पे जो नोटिस रिलीज़ करा था वो यही थी कि पच्चीस तारीख तक आप अपना फॉर्म भर सकते हैं और फीस भर सकते हैं, ठीक है। और अभी भी गाइस अब कब आज बच्चों के कईयों के मैसेज आए कि भैया हमने लास्ट डेट निकल गई और हमने फॉर्म नहीं भरा, हमारा साल बेकार हो जाएगा, कुछ कर बताओ, ठीक है गाइस। मैं अभी देखिए आपको कुछ नहीं बता सकता इसमें, उम्मीद यही है कि अभी भी 30 नवंबर तक आपकी एक बार फिर से जो लास्ट डेट है वो एक्सटेंड की जाएगी, शायद कल की जाए। आपको गाइस क्या करना है, एस ओ एल इंक्वायरी को मेल करें, कारण बताएं आप क्यों नहीं कर पाए अपना एग्जामिनेशन फॉर्म, क्या कोई फाइनेंशियल दिक्कत थी, जो भी थी आपको अपना वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट मेल करें तभी गाइस कुछ हो पाएगा। शायद आपकी लास्ट डेट एक्सटेंड की जाए तीस नवंबर तक, तभी ऐसा कुछ हो सकता है। क्योंकि गाइस देखिए एक तारीख के बाद तो मेरे को नहीं लगता कोई लास्ट डेट एक्सटेंड होगी, क्योंकि आपके बारह से तो एग्जाम भी लेने हैं ना, और उनका फिर सबका रिकॉर्ड डाटा सबका तैयार करना है, एडमिट कार्ड रिलीज करने होंगे। तो आखिरी जो चांस है वो तीस नवंबर तक ही है कि आपकी लास्ट डेट एक्सटेंड की जाएगी। तो आपको एस ओ एल इंक्वायरी को मेल करना है, कारण बताना है आप क्यों एग्जामिनेशन फॉर्म फिल नहीं कर पाए, ठीक है। और गाइस ये गाइडलाइंस की वीडियो, इस नोटिस की वीडियो का लिंक, ठीक है, और आपको गाइस ये दोनों चीज़ें आपको ऊपर आई बटन पे देखने को मिलेंगी। इन दोनों वीडियो को आप जाके अच्छे से देख लीजिएगा। और मैंने कैसे बताया था आपको एग्जामिनेशन फॉर्म अगर आपने फिल नहीं करा है तो उसका भी लिंक मैं आपको एक बार आपने ऊपर आई के बटन में ही दे दूंगा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तीनों तो ज़रूर देख लीजिएगा इस, क्योंकि आपके काम आने वाली है। और डेट शीट मैंने आपको जैसा बताया टेंटेटिव रिलीज़ करी थी मैंने, तभी वीडियो बना दी थी, और फाइनल का मैंने अपने आपको आपको Telegram channel पर बता दी था, इसलिए मैंने कोई मेन उसके लिए ऑफिशियल वीडियो नहीं बनाई। और जो आज भी वीडियो मैं बना रहा हूँ भाई, वो चार दिन बाद कोई वीडियो डाल रहा हूँ अपने चैनल पर, ठीक है। तो एस ओ एल की बात अब यहाँ पे ख़त्म करते हैं, अब बात करते हैं एन सी वैप की, ठीक है। तो गाइस एन सी वैप की जो अपडेट आई है वो यही है कि एन सी वैप की guys non college women education board की जो एडमिशन सेशन ट्वेंटी ट्वेंटी से ट्वेंटी वन के लिए जो आपके एडमिशन फॉर्म निकले हुए थे, उसमें गाइस BA प्रोग्राम और बी कॉम प्रोग्राम की जो पांचवी कट ऑफ है वो भी अब रिलीज़ कर दी गई है, ठीक है। गाइस यहाँ पे इसको थोड़ा जूम करते हैं और BA प्रोग्राम पे हम जैसे क्लिक करेंगे, सबसे पहले इसकी डाउनलोड कर लेते हैं BA प्रोग्राम की, ठीक है। एक बार ये आपको दिखा देते हैं, ठीक है। तो पांचवी जो कट ऑफ थी वो रिलीज़ कर दी गई है आज, ये डाउनलोड हो रही है। तो गाइस ये पांचवी कट ऑफ है, आप देख सकते हैं किस किस कोर्स की कितनी कितनी गई है, ठीक है, जनरल कैटेगरी के लिए और कौन से कॉलेज की कितनी कितनी गई है, ठीक है गाइस। ये आप खुद देख लीजिएगा। जनरल की सबसे आपको ऊपर देखने को मिल जाएगी, फिर ओबीसी की, फिर एससी की, एसटी की, पीडब्ल्यूडी और ईडब्ल्यूएस की आपको सबकी देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। और जो आपका पहला कोर्स है वो है BA programme economics plus political science, ठीक है गाइस। तो ये थी आपकी BA प्रोग्राम की। और अब एक बार हम बीकॉम प्रोग्राम की भी देख लेते हैं। ये इस पर हमने क्लिक करा और ये डाउनलोड हो गई, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं BA प्रोग्राम, बीकॉम प्रोग्राम की है, सॉरी, यहाँ पे आप अपना देख लीजिएगा कैटेगरी वाइज जनरल की अगर हम बात करें, ठीक है गाइस, तो अट्ठावन परसेंट गई है अदिति महाविद्यालय की जनरल के लिए, ठीक है। ऐसे ही आप अपनी हर कॉलेज की चेक कर लीजिएगा। और यहाँ पे कई कॉलेज में एडमिशन भी क्लोज कर दिए गए हैं, जैसे हंसराज की बात करूँ मैं, मिरांडा में अब भी ओपन है, जनरल कैटेगरी के लिए गई है 85 मिरांडा की अगर हम बात करें इस नंबर वन पे है, ठीक है। तो गाइस यही सारी अपडेट थी आज की वीडियो में जो चार दिन बाद में लेके आया हूँ, ठीक है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। इसे लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, और अभी तक जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया प्लीज़ रिक्वेस्ट करूँगा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, करके पूछिए, आपको जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।